दोस्तों देश और दुनिया की ताजा और अहम खबरों में आपका स्वागत है। दोस्तों देश और दुनिया की ताजा और अहम खबरों को देखते रहने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ और हमेशा अपडेट रहे लेटेस्ट खबरों से। आज की मुख्य और ताजा खबरों में अब टमाटर के बाद इतना महंगा हुआ आलू और अन्य सब्जियां, जानिए किनको हो रहा है फायदा और किन्हें हो रहा है नुकसान। तो इस खबर के बारे में आपको थोड़ी ही देर में बताएंगे। साथ ही दोस्तों अब इस राज्य ने मजदूरों के खाते में डाले इक्यानवे करोड़ रुपए। साथ ही दोस्तों अब इस सरकार ने राशन वितरण को लेकर किया बदलाव, अब इन लोगों को भी मिलेगा फायदा। साथ ही दोस्तों जानेंगे उस पौधे के बारे में जिसको उगाने के लिए सरकार दे रही है एक सौ बीस रुपए प्रति पौधे के हिसाब से पैसा। तो जानेंगे इस योजना के बारे में विस्तार से। इसी के साथ दोस्तों राजस्थान की सियासी उठापटक के बीच बड़ी खबर, बीजेपी से मुख्यमंत्री बन सकते हैं सचिन पायलट। जी हां, बहुत बड़ी खबर है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही दोस्तों केंद्र सरकार ने दिया चीन को एक और बड़ा झटका, अब किसी भी सरकारी काम में नहीं होगी चीन की भागीदारी। साथ ही जानेंगे अमेरिका की कार्रवाई से बौखलाई चीन ने अमेरिका पर ही किया पलटवार, जानिए क्या उठाया है कदम। साथ ही दोस्तों अब इस देश ने मास्क नहीं पहनने पर किया ऐसी सजा का प्रावधान, जानकर लोगों के खड़े हो गए हैं रोंगटे। तो दोस्तों कमेंट करके अपनी राय जरूर बताइए कि क्या भारत में भी ऐसी ही कोई सजा का प्रावधान किया जाना चाहिए ताकि इस महामारी पर अंकुश लग सके। वहीं दोस्तों railway करने वाला है नई योजना को लागू, अब टी टी को नहीं दिखाना पड़ेगा टिकट, बस रखना होगा केवल अपने पास मोबाइल। जी हां, तो इन खबरों के बारे में आपको बताएंगे। इसके अलावा भी कई अन्य बड़ी खबरें हैं जिसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साथ ही दोस्तों वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय हो कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी विनती है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ दोस्तों हमारे जाबाज कोरोना वीरों के लिए दिल से कमेंट में जय हिंद वंदे मातरम जरूर लिखे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी किए फटाफट से जानते हैं आज की सभी बड़ी खबरों को। पहली खबर, अमेरिका की सख्ती पर भड़का चीन, अपने शहरों में बंद किया अमेरिकी दूतावास। जी हां दोस्तों, अमेरिका चीन संबंधों में दरार बढ़ती जा रही है। ए ए पी के अनुसार चीन ने चेंगदू में अमेरिकी वाणिज्य दूतावास को बंद करने का आदेश जारी किया है। चेंगदू दक्षिणी पश्चिमी चीन के सिचुआन प्रांत की राजधानी है। इससे पहले अमेरिका ने चीन के ह्यूस्टन स्थित वाणिज्य दूतावास को बंद करने का आदेश जारी किया था। बता दें कि अमेरिका ने चीन से सुरक्षा मुद्दे पर ह्यूस्टन में अपना वाणिज्य दूतावास बंद करने को कहा था। इसके लिए केवल अड़तालीस घंटे का समय दिया गया था। इसके बाद एक वीडियो सामने आया जिसमें वाणिज्य दूतावास से धुआं उठता हुआ भी देखा गया था। वहीं वीडियो में सामने आ रहा था कि कुछ कागज जलाए गए हैं। बता दें कि अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि चीन ने आवश्यक दस्तावेजों को जला दिया है, आगे और दूतावास बंद हो सकते हैं। वहीं अमेरिका द्वारा इस कार्रवाई के बाद चीन ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की और कहा कि वे अपने देश में भी कई अमेरिकी केंद्रों को बंद करने के बारे में सोच सकता है। इसके बाद चीनी मीडिया ने दावा किया कि चीन जल्दी वुहान में स्थित अमेरिकी वाणिज्य दूतावास को बंद करने की घोषणा भी कर सकता है। चलिए दोस्तों अब जानते हैं अगली खबर।
सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बना सकती है बीजेपी, सतीश पूनिया ने दिए संकेत। जी हां दोस्तों, राजस्थान का सियासी घमासान लगातार बढ़ता जा रहा है। हाईकोर्ट से पायलट गुट को फौरी तौर पर राहत तो मिल गई है। इसी बीच बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने एक समाचार एजेंसी को दिए इंटरव्यू में पायलट को मुख्यमंत्री बनाए जाने के संकेत दिए हैं। पूनिया से जब पूछा गया कि क्या पायलट राजस्थान के सी एम बन सकते हैं, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि यदि हालात अनुमति देते तो सचिन पायलट मुख्यमंत्री बन सकते हैं। वास्तव में उन्होंने इस लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए एक बड़ा कदम उठाया है। वहीं सतीश पूनिया ने कहा कि सबसे पहले यह सचिन पायलट को तय करना है कि उनका अगला कदम क्या होगा और इसके बाद फिर हम विचार करेंगे। वहीं पूनिया के इस बयान के बाद सियासी गलियारों में नई अटकलें लगाई जा रही है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। सी एम योगी ने दूसरे चरण में मजदूरों को ट्रांसफर किए नब्बे करोड़ अट्ठासी लाख रुपए। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आर्थिक सहायता के दूसरे चरण में नौ लाख आठ हजार आठ सौ पचपन श्रमिकों और कामगारों को नब्बे करोड़ अट्ठासी लाख रुपए की राशि ऑनलाइन ट्रांसफर कर दी है। सी एम योगी ने इसके अलावा आपदा पूर्व चेतावनी और राहत प्रबंधन के लिए पहरी ऐप भी लॉन्च किया है। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेश में देवी आपदाओं से बचाव, जागरूकता व पारदर्शी राहत वितरण प्रणाली संबंधी चार नई पहल का शुभारंभ किया है। साथ ही नौ लाख से अधिक श्रमिकों के bank अकाउंट में डी बी टी के जरिए हजार हजार रुपए की आर्थिक सहायता हस्तांतरित की गई है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। अब टमाटर के बाद आलू भी हुआ महंगा, हरी सब्जियां भी हुई है महंगी। जी हां दोस्तों, टमाटर के बाद अब आलू भी महंगा हो गया है और हरी सब्जियों में पहले से भी ऊंचे दाम में बिक रही है, जिसे कोरोना महामारी में मौजूदा दौर में मिल रही आर्थिक चुनौतियों के बीच आम उपभोक्ताओं के लिए खाने पीने की चीजें जुटाना मुश्किल हो रहा है। आलू के थोक दाम में इसी महीने चार रुपए प्रति किलो, जबकि खुदरा दाम में दस रुपए प्रति किलो तक इजाफा हो गया है। वहीं खुदरा बाजार में टमाटर पहले से ही सत्तर से अस्सी रुपए किलो बिक रहा है। वहीं घिया, तोरई, भिंडी समेत तमाम हरी सब्जियां भी महंगी हो गई है। लेकिन गौर करने वाली बात है कि इन सब्जियों की महंगाई का फायदा किसानों को नहीं मिल रहा है। यहां तक कि सब्जी कारोबारियों का भी कहना है कि सब्जियां महंगी होने से उनको भी नुकसान हो रहा है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। केंद्र सरकार की सख्ती, सरकारी कंपनियों में चीन की सेवाओं, वस्तुओं को ठेकों पर लगा प्रतिबंध। जी हां दोस्तों, भारत सरकार ने चीन को एक और बड़ा झटका दिया है। दरअसल गुरुवार देर रात वित्त मंत्रालय ने नियमों में संशोधन करते हुए सरकारी कंपनियों में चीन और पाकिस्तान की वस्तुओं, सेवाओं और ठेकों पर पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया है। मामले से जुड़े दो करीबी सूत्रों ने गोपनीयता की शर्त के आधार पर इस बात की जानकारी दी है। वहीं वित्त मंत्रालय ने जारी एक बयान में कहा कि भारत सरकार ने सामान्य वित्तीय नियम दो हज़ार सत्रह में संशोधन किया है। इसके तहत राष्ट्रीय सुरक्षा के तहत भारत की सीमा से लगे देशों को भारत के किसी भी ठेके या बोली में भाग लेने से रोकने का अधिकार होगा। वहीं नया कानून सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों, स्वतंत्र निकाय और सरकारी निजी भागीदारी से जुड़ी परियोजनाओं पर लागू होगा, जिसमें सरकार वित्तीय मदद करती है। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। बांस की खेती पर मोदी सरकार का बड़ा प्लान, हर पौधे पर मिलेगा एक सौ बीस रुपए की सरकारी सहायता।
जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi ने बृहस्पतिवार को कहा कि national bamboo mission के तहत बैम्बू किसानों को हैंडीक्राफ्ट से जुड़ी आर्टिस्ट और दूसरी सेवाओं के लिए सैकड़ों करोड़ रुपए का निवेश किया जा रहा है। बैम्बू प्रोडक्ट आत्मनिर्भर भारत अभियान को ताकत देने का सामर्थ्य रखता है। जब बैम्बू यानी बांस को लेकर pm modi इतनी तारीफ कर रहे हैं तो आइए जानते हैं इससे जुड़ी स्कीम के बारे में कि देश भर के किसान इससे कैसे लाभ उठा सकते हैं। दरअसल मोदी सरकार बांस की खेती को बढ़ावा देने के लिए बड़ा काम कर रही है। यदि आप भी खेती करना चाहते हैं तो आपको एक पौधे पर एक सौ बीस रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। इसकी खेती किसानों को रिस्क फैक्टर कम करती है, क्योंकि किसान बांस के बीच दूसरी खेती भी कर सकते हैं। वहीं बांस काटने पर लगने वाले फॉरेस्ट एक्ट से अब किसानों को निजात मिल गई है। वहीं सरकारी नर्सरी से पौधे को फ्री में प्राप्त किया जा सकता है, यानी इसके लिए आपको पैसा नहीं लगाना होगा। साथ ही तीन साल में औसतन दो सौ चालीस रुपए प्रति प्लांट की लागत आएगी, जिसमें एक सौ बीस रुपए प्रति प्लांट सरकारी सहायता मिलेगी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। उत्तरी कोरिया में अब मास्क नहीं पहनने पर मिलेगी यह सजा, किम जोंग का बड़ा ऐलान। जी हां दोस्तों, कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए जहां अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप मास्क में नजर आने लगे हैं, वहीं उत्तरी कोरिया के तानाशाह किम जोंग उन भी घबरा गए हैं। यही वजह है कि उन्होंने मास्क नहीं पहनने वालों के खिलाफ कड़ी सजा का ऐलान किया है। दरअसल अमेरिकी news site Radio Free Asia के मुताबिक उत्तर कोरिया ने कोरोना के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए सख्त कदम उठाया है। अब मास्क नहीं पहनने वालों को तीन महीने तक कड़ी मजदूरी करनी होगी। वहीं सरकार के इस आदेश से लोगों में खलबली मच गई है। हालांकि किम जोंग उन के फैसले के खिलाफ जाने की किसी को भी हिम्मत नहीं होती है। बता दें कि उत्तर कोरिया प्रशासन द्वारा इस आदेश पर अमल सुनिश्चित करने के लिए पुलिस के साथ साथ कॉलेज और हाई स्कूल छात्रों की टीमें भी गठित की गई है। ये टीमें घूम घूम कर लोगों पर नजर रखेगी और जो भी बगैर मास्क के पाया जाता है उस पर कार्रवाई की जाएगी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। रेल यात्रा के समय अब टिकट नहीं, क्यू आर कोड दिखाना होगा, शुरू हुई यह नई व्यवस्था। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद रेल मंडल में यात्रियों के लिए खास सुविधा शुरू की गई है। यात्रियों के लिए अब रेल टिकट दिखाने की आवश्यकता नहीं होगी, बल्कि टिकट बुक करते समय railway की ओर से क्यू आर कोड जारी होगा, जो एस एम एस के जरिए यात्री के मोबाइल पर पहुंच जाएगा। यात्रा के दौरान टी टी के द्वारा टिकट मांगे जाने पर उसे केवल मोबाइल पर आया क्यू आर कोड दिखा सकते हैं, जिसे टी टी अपने मोबाइल में स्कैन किया करेंगे। साथ ही यात्री के टिकट की सारी डिटेल भी टी टी के फोन में आ जाएगी। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर। रोजाना सुबह चाय की चुस्कियां लेनी पड़ेगी महंगी, इस वजह से कंपनियों ने बढ़ाए दाम। जी हां दोस्तों, चाय की चुस्कियां लेना जल्दी महंगा हो सकता है। दरअसल बारिश ने चाय की फसल को ऐसा नुकसान पहुंचाया है कि करीब बीस करोड़ किलोग्राम फसल बर्बाद हो गई है। इससे घरेलू बाजार में अच्छी गुणवत्ता वाली चाय के दाम करीब सौ रुपए प्रति किलोग्राम तक बढ़ गए हैं। खबरों के मुताबिक Hindustan Unilever, Tata Consumer Products और वाक बगरी ने चाय की कीमतों में दस से पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। वहीं सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कंपनियों ने एक बार अप्रैल और मई महीने में दाम बढ़ा चुकी है। अलावा जून में भी कंपनियों ने दाम बढ़ाए हैं। वहीं अब कंपनियां जुलाई में भी कीमतें बढ़ाने को तैयारी कर रही है। दरअसल कलकत्ता चाय व्यापारी संघ का कहना है कि lockdown और बारिश के चलते फसल उत्पादन कम रहने से नीलामी में चाय के दाम चढ़ाए गए हैं। चलिए दोस्तों, अब जानते हैं अगली खबर।
अंत्योदय योजना के नए नियम जारी, दिव्यांग परिवारों को पैंतीस किलो अनाज हर महीने मिलेगा। जी हां दोस्तों, केंद्रीय खाद्य मंत्री रामविलास पासवान ने दिव्यांग व्यक्तियों को राशन योजना का लाभ देने के लिए अंत्योदय अन्न योजना नियमों में बदलाव किया है। उन्होंने ट्विटर पर ट्वीट के जरिए बताया कि दिव्यांग व्यक्तियों को राशन योजना का लाभ नहीं मिल रहा है। इस संबंध में दिल्ली हाईकोर्ट के निर्देशों को मैंने गंभीरता से लिया है और सभी राज्य सरकारों को आदेश दिया गया है कि सभी दिव्यांगों को अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत सम्मिलित किया जाए। इस योजना का मुख्य उद्देश्य गरीब परिवारों या गरीबी रेखा से नीचे बी पी एल परिवारों को पैंतीस किलोग्राम गेहूं और धान की प्रति माह बहुत सस्ती दर में प्रदान किया जाएगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही खबरें देखते रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। साथ ही दोस्तों वीडियो के बारे में आपकी जैसी भी राय हो कमेंट करके जरूर बताइए। और दोस्तों यदि आप भी हमारी मेहनत को सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।